Hello friends, welcome back to my channel. Friends, जैसे कि आप जानते हैं कि फरवरी मंथ आ चुका है और इस मौसम में आप खूब सारी नई cuttings को लगा सकते हैं और नए नए प्लांट्स तैयार कर सकते हैं। मैं आपके साथ कुछ ऐसे प्लांट्स शेयर करूँगी जिनको आप कटिंग से इस मौसम में ग्रो कर सकते हैं और उनके नए प्लांट्स बना सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि जितनी भी मेरी नई वीडियोस आएँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। ये जो मेरा प्लांट है फ्रेंड्स, ये शेफलरा का प्लांट है। मेरे पास इसकी तीन चार वैरायटीज़ हैं और सारी वैरायटीज़ इजीली फरवरी के मंथ में कटिंग से ग्रो हो जाती हैं। आप जो भी कटिंग लें फ्रेंड्स, उसका आप हार्ड पार्ट लें, क्योंकि हार्ड पार्ट जो होता है उसमें रूटिंग अच्छी होती है और वो जल्दी ख़राब नहीं होता। कटिंग को फ्रेंड्स आप सिर्फ सैंड में ही लगाएँ क्योंकि सैंड में एरेशन अच्छी होती है। कटिंग जब आप लगाते हैं तो उसकी मिट्टी को आप फ्रेंड्स अच्छे से प्रेस करें ताकि आपकी जो कटिंग है वो हिले नहीं और इसमें अच्छे से आप वाटरिंग करें। फ्रेंड्स, आप कॉर्डिलाइन प्लांट को भी इजीली कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इस प्लांट को गुड लक प्लांट भी कहते हैं और अपने ब्यूटीफुल पिंक कलर के लीव्स की वजह से ये काफ़ी सुंदर लगता है और इजीली कटिंग से ग्रो हो जाता है। आप इसके स्टेम एरिया से इसकी कटिंग लें और इसकी कटिंग सैंड में ग्रो करें तो ये काफ़ी इजीली ग्रो हो जाएगा। और जहाँ से फ्रेंड्स आप कटिंग लेते हैं वहाँ से दो शूट्स और निकल के आती हैं, एक आपकी कटिंग तैयार हो जाएगी और दो शूट्स इसकी भी बन जाएंगी। तो फ्रेंड्स, इस तरह आप इस प्लांट को भी कटिंग से काफ़ी इजीली ग्रो कर सकते हैं। अब मैं बात करूंगी फ्रेंड्स एक और ब्यूटीफुल प्लांट की जिसका नाम है क्रोटन प्लांट। इसकी जितनी भी फ्रेंड्स वैरायटी होती हैं हम सारी वैरायटीज़ को इजीली कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। मैंने ये तीन चार वैरायटीज़ के प्लांट हैं, मैंने कटिंग से ग्रो किए हैं और सारी cuttings को मैंने सैंड में ग्रो किया है। तो आप भी इसकी जितनी भी वैरायटीज़ हैं सैंड में ग्रो करें, इजीली इस मंथ में ग्रो हो जाएंगी। फ्रेंड्स, अब मैं बात करूंगी एक और ब्यूटीफुल प्लांट की जिसका नाम है सॉन्ग ऑफ इंडिया। इस प्लांट को हम काफ़ी इजीली प्रोपगेट कर सकते हैं। इसकी कटिंग को आप नॉर्मल गार्डन सॉइल में भी लगाएंगे, ये वहाँ पर भी इजीली ग्रो हो जाएंगी। आप देख सकते हैं मैंने तीन चार cuttings इसकी लगाई हुई हैं, ये मैंने नॉर्मल सॉइल में लगाई हैं और मैंने सेम पॉट में ग्रो की हैं। ये monsoon सीज़न में मैंने इसकी cuttings ग्रो की थी और आप देख सकते हैं इसकी न्यू ग्रोथ भी निकल के आ रही है। आप इसकी कोई भी कटिंग ले लें, आ, कहीं से भी आप इसकी कटिंग ले लें और आप सिंपल इसको सैंड में लगा लें, चाहे आप इसको गार्डन सॉइल में लगा लें। मैंने सिंपल गार्डन सॉइल लिया है इसका, मैं इसी में ही इसको लगा रही हूँ क्योंकि ये काफ़ी इजीली नॉर्मल गार्डन सॉइल में भी ग्रो हो जाती है।
फ्रेंड्स, आप फाइकस बेंजामिना के प्लांट को भी कटिंग से इजीली ग्रो कर सकते हैं। आप इसे मानसून में भी ग्रो कर सकते हैं और फरवरी मंथ में भी ग्रो कर सकते हैं। ये फाइकस माइक्रोकार्पा का प्लांट है, ये बॉन्जाइज के लिए काम आता है। आप इसे भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। मैंने ये प्लांट मानसून सीजन में कटिंग से ग्रो किया था और आप देख सकते हैं इसकी कितनी अच्छी ग्रोथ हुई है। मैंने ये कटिंग ले ली है, मैं इसे सैंड में ग्रो करूँगी। इसकी कटिंग को आप सिर्फ सैंड में ही ग्रो करें क्योंकि उसी में ही इसकी अच्छी रूटिंग होती है। फ्रेंड्स, हमारी सारी cuttings लगकर तैयार हो गई हैं। आप इन्हें शेडी एरिया में रखें और इनकी लोकेशन ऐसी चूज़ करें जहां इन पर तेज़ हवा ना पड़े, क्योंकि अगर इन पर तेज़ हवा पड़ती रही ये cuttings बार-बार हिलती रहेंगी और इनमें रूटिंग नहीं होगी। फ्रेंड्स, एक बात और, जब भी आप कोई कटिंग लगाते हैं तो आप उन्हें बार-बार निकाल कर ना देखें, क्योंकि बार-बार निकाल कर देखने से भी कटिंग ख़राब हो जाती है। कोई भी कटिंग है वो रूटिंग करने में कम से कम एक से दो महीने में उनकी रूटिंग होती है, इसलिए फ्रेंड्स इनको थोड़ा टाइम लगता है रूटिंग में, तो पेशेंस रखें और आपकी cuttings ग्रो हो जाएंगी अगर आपने उन्हें बड़े प्यार से ग्रो किया है। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। होप है आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you guys.